हेलो दोस्तों, आप ही का channel D K Parth YouTube channel पर आज हम टॉपिक लेकर आए हैं मेडिकल फील्ड से रिलेटेड, बायोलॉजी से टॉपिक से रिलेटेड Kidney के बारे में। जो ह्यूमन बॉडी में जो Kidney होती है उसके बारे में समझेंगे। तो Kidney को हम हिंदी में बोलते हैं गुर्दा या वृक्क बोल सकते हैं। एंड इसका जो साइंस नेम होता है, जो मेडिकल भाषा में यूज किया जाने वाला नेम होता है, उसको हम बोलते हैं Renal. Renal की बात अगर कहीं पे हो तो समझ लीजिए बस Kidney रही है।
की बात हो की बात हो रही है,
तो हम समझेंगे कि ये शरीर में आपके कहाँ होता है, ये क्या कार्य क्या करता है, दिखने में कैसा होता है, तो इन सब के बारे में डिटेल नॉलेज हम आपको देंगे। तो वीडियो को पूरा जरूर देखें। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मेडिकल फील्ड से रिलेटेड, बायोलॉजी से रिलेटेड, फार्मेसी से रिलेटेड की वीडियो हम सबसे पहले अपलोड करते हैं। एंड चैनल सब्सक्राइब करेंगे तो आपको वीडियो सबसे पहले मिल जाएगी। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम देखते हैं कि इसमें कौन क्या क्या पॉइंट हम इंट्रोडक्शन देखेंगे, Kidney का Structure देखेंगे, इसका आकार कैसा होता है दिखने में, Function देखेंगे, इसके कार्य देखेंगे, क्या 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 कार्य करता है इसको देखेंगे, Kidney संबंधित होने वाले रोग को देखेंगे, क्या Kidney से के बिना कोई जीवित रह सकता है, इन सब की जो प्रश्न है इन सब का उत्तर हम देंगे, समझाएंगे।
इसमें हम पढ़ने वाले हैं।
तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को।
तो हम समझते हैं Kidney के इंट्रोडक्शन के बारे में। The structure of human kidney can be seen as a two reddish bean shaped organ that are located below the rib cage on each side of the spine. जो रीढ़ की हड्डी होती है हमारे रिब्स के नीचे, रीढ़ की हड्डी के दोनों तरफ लेफ्ट एंड राइट Kidney हमको शो करता है। किस कलर में? रेड कलर में शो करता है। एंड वो किस आकार का होता है? सेम के आकार का दिखाई देता है। Kidney are the main organ in the human excretory system. जो एक्सक्रेटरी सिस्टम होता है, उत्सर्जन तंत्र होता है, उसमें मेन आर्गन आपका Kidney ही होता है, Renal ही होता है, वृक्क ही होता है, गुर्दा जिसे हम कहते हैं वही होता है। क्योंकि एक्सक्रेटरी सिस्टम क्या होता है, नाइट्रोजन से बने मटेरियल जो वेस्ट होते हैं उनको शरीर से बाहर निकालना उत्सर्जन कहलाता है। इस प्रोसेस में जितने अंग भाग लेते हैं उनको हम बोलते हैं ये पूरा एक एक्सक्रेटरी सिस्टम होता है। तो एक्सक्रेटरी सिस्टम का जो मेन आर्गन होता है वो आपका Kidney ही होता है, गुर्दा ही होता है। तो हमने समझ लिया बेसिक इंट्रोडक्शन की Kidney क्या होता है, कहाँ पे होता है, किस आकार का होता है, कितने होते हैं, संख्या में दो होते हैं। अब देखते हैं हम next slide, basic features of kidney की।
इसका external and internal feature of kidney यानी आंतरिक और बाहरी Structure देख लेते हैं।
तो हम देख
इसके अंदर होता क्या क्या है, कौन कौन से पार्ट हैं, इसको देख लेते हैं। तो it has a convex and concave border. इसका मतलब क्या होता है कि ये जो इसका मतलब पूरा Structure होता है, जो आकार होता है, शेप होता है, एक तरह से उत्तल और अवतल जो लेंस होता है, दर्पण होता है, उस हिसाब का इसका Structure देखने को मिलता है। The outer layer of kidney is tough capsule. जो इसकी ऊपर की जो लेयर होती है एक कठोर कैप्सूल से ढकी होती है, यानी कठोर लेयर से ढकी होती है। The kidney is made up million of smaller units called nephron. ये बहुत सी लाखों लाखों मिलियन नेफ्रॉन को मिलाकर तो हमारी Kidney बनती, कम से कम बारह से पंद्रह लाख नेफ्रॉन मिलते हैं तो एक Kidney का निर्माण होता है।
Which are also functional unit, एक क्रियात्मक संरचनात्मक एंड क्रियात्मक इकाई बोलते हैं नेफ्रॉन को। यानी कि Kidney को कोई यूनिट बोल दे कि यूनिट इसकी क्या होती है तो बोलेंगे नेफ्रॉन होता है, क्योंकि नेफ्रॉन के मिलाने से ही बनता है आपका Kidney. जैसे आपकी पूरी बॉडी बनती है सेल से, उसी तरह Kidney का निर्माण होता है नेफ्रॉन से। नेफ्रॉन क्या है, एक तरह की इसकी यूनिट है, कई नेफ्रॉन को मिलाकर आपका Kidney का निर्माण होता है। तो इसमें क्या क्या होता है देख लीजिए। Renal आर्टरी जो होता है, Renal when होता है, किस इसमें क्या होता है, ब्लड का फिल्ट्रेशन होता है, तो Renal आर्टरी Renal when के द्वारा ही होता है। फिर उसके बाद यूरेटर होता है, यूरेटर दो यूरेटर होते हैं, दोनों Kidney से लगे होते हैं, वो आके मिलते हैं ग्लाड ग्लाल ब्लेडर में। ग्लाल ब्लेडर को क्या बोलते हैं, मूत्राशय बोलते हैं, जिसमें आपका यूरिन आके स्टोर होता है। तो उसमें आता है दो यूरेटर होते हैं, गाल ब्लेडर होते हैं, उसके बाद यूरेथ्रा के द्वारा वो यूरिन आपको पास आउट हो जाता है बाहर की तरफ। तो हमने समझ लिया इसका एक्सटर्नल एंड इंटरनल फीचर। अब हम देखते हैं Kidney के function, कार्य, Kidney कौन से कार्य करती है हमारे बॉडी में, उसको देख।
Kidney का function हम देख लेते हैं कि the most important function of the kidney is to filter the blood for the urine formation. ये क्या करता है, ब्लड का फिल्ट्रेशन करता है, तभी जाकर आपका क्या बनता है, यूरिन बनता है, क्योंकि ब्लड में ही आपके यूरिया होते हैं और नाइट्रोजन से युक्त वेस्ट प्रोडक्ट होते हैं। जब ब्लड का फिल्ट्रेशन होता है अशुद्ध ब्लड का, तो शुद्ध ब्लड निकलता है। उसके बाद अशुद्ध जो ब्लड से जो निकले हुए यूरिया के पार्ट होते हैं उसको हम उसी से बनता है हमारा यूरिन। तो ब्लड का फिल्ट्रेशन पहले करता है, फिर बनता है क्या आपका यूरिन बनता है। The excrete metabolic waste like urea, uric acid in the urine. जो फिल्ट्रेशन के बाद जो वेस्ट मटेरियल बनते हैं जैसे यूरिया हो गया, यूरिक एसिड हो गया, वो आपकी यूरिन के द्वारा पास आउट होते हैं बाहर, जो किसके द्वारा होते हैं, Kidney के द्वारा होते हैं, वृक्क के द्वारा, गुर्दे के द्वारा, Renal के द्वारा होते हैं। इसके चार नाम हैं। तो इनका ये मेन function हो गया, क्या होता है, फिल्ट्रेशन करना, ब्लड का फिल्ट्रेशन करना एंड पास आउट, यूरिन का पास आउट करना शरीर से बाहर। तो अब देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड। नेक्स्ट function क्या है इसका, it secrete a number of hormone and enzyme such as a erythropoietin. अब इरिथ्रोपोइटिन क्या करता है, ये क्या करता है, ब्लड के स्टिमुलेशन को, ब्लड के बनने को ये स्टिमुलेट करता है। ब्लड जब बनता है तो क्या होता है, it release to respond to hypoxia. Hypoxia एक कंडीशन होती है जिसमें क्या होता है कि ऑक्सीजन की मात्रा आपके सेल एंड टिश्यू तक नहीं पहुंच पाती है, तो वो कंडीशन क्या कहलाती है, हाइपोक्सिया। यानी ऑक्सीजन नहीं मिल पा रहा है आपके टिश्यू को, यानी ब्लड की कमी है। ब्लड में क्या होता है, ऑक्सीजन। यानी कि जब इरिथ्रोपोइटिन काम करता है तो आपका ब्लड बनता है, ब्लड का स्टिमुलेशन होता है, ब्लड बनता है, तो ब्लड आपके जब सेल एंड टिश्यू तक जाते हैं तो ऑक्सीजन मिलता है, तो हाइपोक्सिया की कंडीशन को ट्रीट करते हैं। तो erythropoietin is release to respond to hypoxia. ये हाइपोक्सिया के कंडीशन को इरिथ्रोपोइटिन ट्रीट करता है, ये Kidney के द्वारा ही होता है, एक का function हो गया। रेनिन क्या होता है, रेनिन एक तरह का एक का एंजाइम होता है जो Kidney से स्रावित होता है। It control of blood pressure by regulation of angiotensin and aldosterone. ये क्या करता है, एक एंजाइम होता है जो मिलता है एंजियोटेंसिन एंड अल्ट्रोसांस अल्डोस्टेरॉन के साथ मिलकर ये क्या करता है, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है।
एंड देखते हैं थर्ड कैल्सिट्रायोल, ये विटामिन डी होता है। ये क्या करता है, कैल्शियम का अब्जॉर्प्शन करवाता है इंटेस्टाइन में, यानी कि स्टमक में जो इंटेस्टाइन होती है, जो आपकी आंत होती है, उसमें अब्जॉर्प्शन यानी अवशोषण कराता है कैल्शियम का। And it also maintain the water salt level of the body working together with the pituitary gland. Pituitary gland जो होती है वो आपके वाटर साल्ट का मेंटेन कराती है, आपके बॉडी में लेवल मेंटेन कराता है Kidney के द्वारा। तो ये हो गया आपके Kidney के Function. तो हमने देख लिया Function, इसके कार्य कौन कौन से हैं, आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आएगा। अब देखते हैं हम नेक्स्ट स्लाइड कि Kidney से संबंधित Kidney से संबंधित होने वाला रोग इसमें है पहला यूरेमिया।
होने वाले
यूरेमिया क्या होता है? In uraemia the kidney are damage and there is a buildup of urea the other toxin in the blood. इसमें क्या होता है, Kidney आपकी डैमेज होती है, यानी कि कुछ क्षतिग्रस्त हो जाती है, जिससे आपके ब्लड में किसका लेवल बढ़ता है, यूरिया एंड टॉक्सिन का। क्यों बढ़ता है? क्योंकि Kidney क्या करता है, फिल्ट्रेशन करता है। किसका फिल्ट्रेशन करता है? ब्लड का, एंड यूरिया को आपके शरीर से बाहर निकालता है। जब Kidney ही डैमेज हो जाएगी तो आपके ब्लड में यूरिया का लेवल बढ़ेगा। यही प्रो यही क्या कहलाता है, आपकी यूरेमिया कहलाता है, ब्लड में आपका यूरिया का लेवल बढ़ जाना। Which is fatal and can cause kidney failure. एक तरह से घातक दिक्कत है यूरेमिया कंडीशन, that क्या करता है, Kidney फेल्योर भी कर सकता है। Patient may experience fatigue, itching, muscle twitching and loss of mental concentration. Patient में क्या होता है इसमें कि जो थकान महसूस होगा, स्किन पे खुजली महसूस होगा एंड मसल में क्या होगा, मरोड़ होगा। जो पेशेंट होता है उसका मेंटल कंसंट्रेशन, मेंटल मानसिक कंसंट्रेशन भी लॉस होगा यूरेमिया कंडीशन में। The urea can be removed by the process of haemodialysis. Urea को आपके शरीर से रिमूव किया जा सकता है हॉस्पिटलाइज मेडिकल कंडीशन में, that are called जो प्रोसेस होता है उसको बोलते हैं हीमोडायलिसिस। हीमोडायलिसिस के द्वारा यूरिया को आपके शरीर से रिमूव किया जा सकता है। अब देखते हैं हम नेक्स्ट स्लाइड। और एक Kidney से संबंधित रोग होता है जिसको बोलते हैं Renal Calculi, Kidney stone बोलते हैं। इसे हम क्या बोलते हैं, kidney stone. These are a deposit of salt and mineral in our body. आपके बॉडी में साल्ट एंड मिनरल का डिपॉजिट होना एक इसका एक कारण बन सकता है। लक्षणों में गंभीर पेट दर्द होता है और मतली आती है, यानी उल्टी जैसा महसूस होता है पथरी के कंडीशन में, अगर Kidney में आपके स्टोन हुआ है तो। पथरी को दवाओं से गलाया जा सकता है। इसका इलाज हम दवा के माध्यम से इसको Kidney से गलाकर इसको यूरिन के द्वारा पास आउट कर कर बाहर कर सकते हैं। Stone passes with urine by improving diet and water intake. Stone को हम यूरिन के द्वारा बाहर निकाल सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको आहार का संतुलन करना पड़ेगा एंड इनटेक आप ज़्यादा मात्रा में आपको पानी का इंटेक, वाटर का इंटेक करना पड़ेगा, जिससे आपकी पथरी गलकर यूरिन के द्वारा आप पास आउट हो जाएगा बाहर। तो इन्हें हम समझ लिए कि यूरिन से Kidney से संबंधित डिजीज़ के बारे में।
और देख लिए कि Kidney होता क्या है, कहाँ पे होता है, कैसे काम करता है, इसके Function क्या होते हैं, आपके शरीर में इसका मेन रोल क्या होता है, हमने सब कुछ समझ लिया। इंपॉर्टेंट हो कि आपको वीडियो बहुत ही पसंद आएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, अरे कमेंट तो करते जाइए, कम से कम एक लाइक तो ठोक दीजिए, अपने दोस्तों को जो पढ़ने वाले हैं उनको शेयर तो कर दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक धन्यवाद।